सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ है shekhar Joshi जी के द्वारा लिखा हुआ गलता लोहा कहानी। इस कहानी में बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से जातिगत भेदभावों को समाप्त होते हुए लेखक ने बताया है। सबसे पहले हम थोड़ा सा लेखक का परिचय कर लेते हैं, जिनका जन्म सन 1932 में अल्मोड़ा उत्तरांचल में हुआ था और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कोशी का घटवार, साथ के लोग, दाजू। दाजू की पंक्तियां आप यहाँ पर भी देख सकते हो। अंतर की घुमड़ती वेदना को आंखों की राह बाहर निकाल लेने पर मनुष्य जो भी निश्चय करता है वे भावुक क्षणों की अपेक्षा अधिक विवेकपूर्ण होते हैं। तो हम shekhar Joshi जी की कहानी पढ़ते हैं गलता लोहा। गलता लोहा में जातीय अभिमान के समाप्त होने की कथा यहाँ पर बहुत ही सुंदर तरीके से लेखक ने बताई है। यहाँ पर मोहन एक पहला यहाँ का प्रथम चरित्र है जिसके पैर अनायास ही शिल्पकार टोले की ओर मुड़ जाते हैं। शिल्पकार टोला यहाँ पर उसका मित्र है धनराम लोहार, उसकी ओर वह जाता है और उसके मन में जो उसके लोहा पीटने की अनुगूंज थी वह शेष थी, यानी उसके मन में अभी भी उसकी आवाज़ जो थी वह सुनाई देती थी। तो जो उसने बचपन में ऐसी आवाज़ सुनी थी, हथौड़े की जो आवाज़ सुनी थी, वह उसे दूर से ही पहचान लिया करता था। आज वह किस लिए गया है इस शिल्पकार टोले में? वह गया है अपने हंसुए को, अपने जो कृषि करने का एक औजार होता है उस उसके साथ गया है ताकि उसे वह आ, साफ करके ले आए और अपने बूढ़े पिताजी की कृषि में उनकी मदद कर सके, खेती में उनकी मदद कर सके। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि अब वो बहुत बूढ़े हो चुके हैं और उनसे अब रुद्री पाठ करना मुश्किल हो गया है। वो नहीं चाहते हैं कि पहाड़ चढ़ करके कहीं भी जा कर के अब ये काम उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो चुका है, इसलिए वह बुढ़ापे में उनकी मदद करना चाहता है। मोहन जो है वह नहीं चाहता है कि अपने पिताजी की तरह जो पंडिताई का व्यापार है उसे करे। पिताजी का भार हल्का करने के लिए वह खेतों की ओर जाता है और देखता है कि उसके हंसुए की धार कुंद हो चुकी है। धनराम अपने बाएं हाथ से धोकनी फूंकता हुआ दाएं हाथ से भट्टी में गर्म होते हुए लोहे को उलट पुलट रहा था और मोहन भट्टी से दूर हटकर एक खाली कनस्तर के ऊपर बैठ जाता है। मोहन क्या करता है? एक खाली पीपे पर बैठ जाता है और किसे देख रहा होता है? जो लुहार का काम कर रहा है धनराम, उसे वह देख रहा होता है। यहाँ पर दोनों दोस्त हैं, बचपन के दोस्त हैं। और साथ ही अब बातचीत शुरू हो जाती है। मोहन पूछता है कि मास्टर त्रिलोक सिंह तो गुजर गए होंगे।
और ऐसा बातचीत शुरू करके दोनों अपने बचपन की दुनिया में लौट आते हैं और कोशिश करते हैं कि अपने बचपन को याद किया जाए। और ये सब सुन कर के धनरा धनराम जो है उसकी आँखों में चमक आ जाती है, उसकी आँखें चमकने लग जाती हैं और कहते हैं कि उनकी छड़ी का डर उसे लगा ही रहता था। दोनों हंस देते हैं। थोड़ी देर में पहले तक वो धमा चौकड़ी मचाते थे, उठा पटक करते थे और मास्टर जी जब आ जाते थे तो कहते थे कि प्रार्थना कर ली तुम लोगों ने, तो उन पर क्या हो जाता था, वो चुपचाप हो जाते थे। ऐसे चुपचाप हो जाते थे जैसे उन्हें सांप सूंघ गया हो। मुहावरा है यहाँ पर, मुहावरे का प्रयोग किया है। और मास्टर सिंह जो त्रिलोक सिंह जी थे, घूर कर हर एक एक लड़के को देखते हैं और कहते हैं कि मोहन नहीं आया आज। मोहन जो था काफ़ी उनका चहेता शिष्य था, पुरोहित खानदान का कुशाग्र बुद्धि बच्चा था, उसकी बुद्धि काफ़ी तेज थी, तो मोहन पर उनका विशेष ध्यान रहता था क्योंकि उन्हें उससे बड़ी उम्मीद थी कि ये कुछ बनेगा। मोहन ठीक ठाक उत्तर दे देता था जब वो पढ़ाते थे, लेकिन जब कोई फिसड्डी बालक होता था तो उसको दंड देने का पूरा काम कौन करता था? मोहन क्या करता था और उसको आदेश दिया करते थे कि इसे इसके कान खिंचवाए या जो भी उसे सजा दी जाती थी, जिस प्रकार से पुराने समय में जो सजाएँ मास्टर जी दिया करते थे वो सब मोहन का काम होता था। पहले ऐसे ही किया करते थे टीचर्स, तो बच्चों को कह दिया करते कि इसे ये नहीं आए तो इसे सजा दो। बीच बीच में वो कहते जाते कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनेगा और स्कूल का नाम रोशन भी करेगा। लेकिन यहाँ पर धनराम जो है वो लोहार का काम करता है और इसी वजह से वो केवल तीसरे दर्जे तक यानी थर्ड क्लास तक ही स्कूल जा पाता है। त्रिलोक सिंह मास्टर कभी-कभी उस पर विशेष ध्यान कर देते और कहते कि तेरह का पहाड़ा सुनाओ। अब उसका नाम क्या था? धनवा। धनवा बोलते थे उसे, लेकिन उसे तेरह का पहाड़ा याद नहीं होता था। तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी चौबीस बोल जाता था, छब्बीस याद नहीं रहता। और इस तरह से मास्टर साहब उसे संटी से पीटा करते थे, लकड़ी से पीटा करते थे। और उनका प्रतिदिन का ये नियम था, प्रतिदिन का नियम था इस तरह से बच्चों को पिटाई करना। उसे मास्टर जी से इतना डर लगता था कि कभी भी उसे तेरह का पहाड़ा याद ही नहीं हुआ।
और फिर वो कहते कि तेरे का आज पहाड़ा याद कर लेना, लेकिन उसे कभी भी याद नहीं होता था। फिर वो कहते थे कि तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है, यानी लोहे का तू काम करता है तो तेरे दिमाग में तो लोहा भरा हुआ है, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें। और अपने थैले से पाँच छः दरातियाँ निकाल करके धनराम को पकड़ा दी कि इन पे धा लगा करके ले आना। ऐसा किया मास्टर जी ने। और अगर बिल्कुल थोड़ी सी भी गलती हो जाती थी तो छड़ी और बेंत से उनकी पिटाई हुआ करती थी। गंगाराम जो हैं वो धनराम जी के पिताजी हैं और एक दिन वो संसार से चले जाते हैं, यानी ऑफ हो जाते हैं और धनराम ने उनका काम संभाल लिया, लोहे का काम जो है संभाल लिया। और उधर मोहन जो है क्या करता है, प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघते ही मोहन ने छात्रवृत्ति प्राप्त कर ली और उनकी भविष्यवाणी जो थी, मास्टर जी की भविष्यवाणी, वो सत्य सिद्ध हो गई। मोहन के पिताजी जो थे वो अपने परिवार का पेट पूरा नहीं भर पाते थे। मोहन मोहन पढ़ लिख करके गरीबी को मिटाना चाहता था, दारिद्र्य को मिटाना चाहता था। लेकिन इच्छा होने से क्या होता था, जो स्कूल था वो गाँव से चार मील दूर था और बरसात के मौसम में नदी की समस्या भी थी। लेकिन बंसीधर ने हिम्मत नहीं हारी और लड़के का नाम स्कूल में लिखवा दिया। जब वो स्कूल से आता तो उसे पुराण कथाएँ सुना करके अलग अलग बालकों का उदाहरण दिया जाता और उन्हें उत्साहित किया जाता। मोहन जो है, मोहन को उत्साहित किया जाता। वर्षा के दिनों में नदी में बाढ़ आ जाती थी और नदी पार करने में मोहन को परेशानी हो सकती थी। इस तरह से जब वो नदी पर जब उसमें उफान आता था, जाता था तो उसकी पढ़ाई में दिक्कत आती थी। तो उसके पिताजी ने एक दिन क्या किया, गाँव में रमेश नाम का युवक आया हुआ था जो उन दिनों लखनऊ से छुट्टियों में गाँव आया था और बात बातों में वंशीधर ने मोहन की पढ़ाई के संबंध में अपनी चिंता बताई और उन्होंने उसे कहा कि मोहन को उसके साथ लखनऊ भेज दे। रमेश ने क्या कहा कि मोहन को उसके साथ लखनऊ भेज दे, जहाँ घर में चार लोग हैं तो ये भी रह लेगा, पढ़ लेगा। और इस प्रकार से मोहन जो है शहर की ओर जाने की ओर, यहाँ पर हम देख सकते हैं उसकी शहर जाने की जो सेटिंग थी वो उसके पिताजी ने कर दी थी।
कुछ दिन बाद वह लखनऊ आ जाता है और उसकी ज़िंदगी में एक नया चैप्टर शुरू हो जाता है। जिन घर, जिस घर की महिलाओं को वह कभी चाची कहता, कभी भाभी कहता था, वो सभी काम उससे कराने लग जाती हैं और वह क्या बन जाता है, उनके काम काज में हाथ बटाने का साधन बन जाता है कि ये ला दो बाजार से, ये ला दो, ये ला दो। हर समय उसे काम बता दिया जाता है। उसकी हैसियत जो थी वो एक घरेलू नौकर के बराबर बना दी जाती है। हालांकि उसे भी पता था कि ये सब काम उसके साथ किए जा रहे हैं, लेकिन अब उसे वहीं पर रह करके अपनी पढ़ाई पूरी करनी थी, इसलिए वह सबके काम कर देता था। अब मोहन ने परिस्थितियों से समझौता भी कर लिया था और उसके सामने कोई चारा भी नहीं था, यानी कोई और ऑप्शन भी नहीं था। घर वालों को वह ये बताना नहीं चाहता था, क्योंकि वंशीधर उसके जो सुनहरा भविष्य है उसके सपने देखा करते थे। आठवीं कक्षा की पढ़ाई समाप्त करके मोहन गांव आया हुआ था। जब वह वापस जाता है तो लगता है कि सभी लोग उसकी पढ़ाई के पक्ष में नहीं हैं। सब लोग कहते हैं कि हजारों लाखों लोग बी एम ए करके बेकार फिर रहे हैं, इसलिए पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं है। और मोहन जो था इसी प्रकार घर के कामकाज करता रहता था और डेढ़ वर्ष इस प्रकार से निकल जाता है। फिर वह फैक्ट्रियों के चक्कर लगाने लगा ताकि उसे कोई नौकरी मिल जाए। यहाँ पर वंशीधर ये देख रहे थे कि वो कोई अफसर बन करके लौटेगा। धनराम ने भी एक दिन उनसे मोहन के बारे में पूछा कि अब वो कहाँ पर है, क्या कर रहा है। त्रिलोक सिंह मास्टर की बातों के साथ बचपन से लेकर कई सारी बातों पर वो बात करते रहते हैं और इस प्रकार से धनराम जो है वो अपना काम करता रहता है। और फिर मोहन ने बेचारे पंडित जी को तो फुर्सत नहीं रहती, लेकिन किसी के हाथ भिजवा देते, मैं तत्काल बना देता। यहाँ पर वो कह रहा है कि आप कोई काम होता तो मुझे बता देते, और मोहन कुछ भी नहीं बोलता है। सामान्य तौर से ब्राह्मण टोले का शिल्पकार टोले में बैठना उचित नहीं होता था, यानी जातिगत भेदभाव यहाँ पर लेखक दिखा रहा है। ब्राह्मण जाति के लोग शिल्पकार में टोले में नहीं बैठा करते थे। लोहे की एक मोटी छड़ को भट्टी में गलाकर धनराम गोलाई में मोड़ने की कोशिश कर रहा था। एक हाथ से उसने संडासी को पकड़ रखा था, दूसरे हाथ से हथौड़े की चोट मार रहा था। तो मोहन कुछ देर तक उसे काम करते हुए देखता रहा और फिर अपना संकोच त्याग कर उसने भी ये काम करना शुरू कर दिया, यानी कि एक सुघड़ रूप उस गोले को दे दिया। मोहन का यह हस्तक्षेप इतना फुर्ती और आकस्मिक तरीके से था कि धनराम को चूक चूक करने का मौका ही नहीं मिला और वह अवाक रह गया। अवाक यानी आश्चर्यचकित वह रह गया। उसे अचंभा हुआ कि मोहन ये क्या कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो, दोनों को दिखाया गया है। उसे कारीगरी पर इतना अचंभा नहीं हुआ, बल्कि उसे अचंभा क्या हुआ कि पुरोहित खानदान का युवक उसके साथ इस तरह से बैठ करके काम कर रहा है। धनराम की संकोच, असमंजस और धर्म संकट की स्थिति से उदासीन मोहन संतुष्ट भाव से उसकी लोहे की जो उसने कारीगरी दिखाई थी उसको देखता रहा। उसने धनराम की और अपनी कारीगरी की स्वीकृति पाने की मुद्रा में देखा और उसकी आंखों में एक सृजक की चमक आ गई। उसकी चमक जो थी आंखों की, उसने जो कार्य किया था, कारीगरी दिखाई थी, जिसमें ना कोई स्पर्धा थी, ना कोई कंपटीशन था, ना किसी प्रकार की हार जीत का भाव था। इस प्रकार से इस कहानी में जातीय अभिमान के गलने की बात की गई है। जिस प्रकार से लोहा गलता है, उसी प्रकार से लेखक ने जातीय अभिमान को त्याग करके मोहन के द्वारा जो कारीगरी दिखाई है उसका वर्णन यहाँ पर shekhar Joshi जी ने किया है। Thank you for watching.